हाईलो एब्रेवन वल्कम तो माई चैनल तो आज की इस वीडियो में हमें आपर रेवन की मदश से बहुत ही सुन्दर सी 15 अगस्त के लिए काना जी की डिरेश बनाना सिखाएंगी तो यहाँ पर मैंने पेपर पेशटिंग ली है इसकी लंबाई चोणाई बता देते हैं तो लंबाई हमारी है दस इंच और चोणाई भी दस इंच है तो इसको हमें यहाँ पर इस तरए से फोल्ड कर देना है अब हमें आपर इसको दुबारा से खोल्ड करेंगे और हैं पर हमाई लंबाई पांच इंच की आ रही है तो अब हमें आपर पूरी गुलाई में पांच इंच पर निसान लगा देंगे और दोस्तो प्लीजिस वीडियो को लाइक भी कर देना क्योंकि यहां आप लोग लाइक करना भूल जाते हो तो दोस्तो प्लीजिस वीडियो को जरूर लाइक कर देना सारे निसान को हमें आपर मिला देंगे और जहां पर हमारा कोणर है तो हूँ आपर हमें आदा अंच पर निसान लगा देना है और इत्रे से गुलाई कर देंगे और यहां पर भी हमें कटिंग कर देना है तो कुछ इत्रे से मैंने कटिंग भी कर लिया है और इसको देखी मैंने कपड़े पर भी चिपका लिया है और फोल्ड करके भी सिलाई लगा दिये तो अब हमें यहाँ पर इसको कुछ तरह से फोल्ड करईगी और यहाँ पर हमें सीधी साट से निशान लगा देना है और यहां से कटिंग करेंगी कमर की साट से भी हमें यहाँ पर कटिंग कर लेना है गुलाई में तो यहाँ पर मैंने कटिंग भी कर लिया है और यहाँ पर मैंने तीन कलर की कुछ तरह की रिवन लिया है तो इनको हमें आपर पहले तीनों को बरावर करेंगे और यहाँ पर हमें धाई और तीन इंच की लंबाई में हमें इस तरह से कटिंग कर लेना है तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले गिरीन कलर की रिवन को लेंगे और इसको फोल्ड करके यहाँ पर रख लेना है और तीसरी रिवन को भी यहाँ पर फोल्ड करके सिल लेना है और जो हमारी ribbon है इसको हम यहाँ पर आड़ा या एकिंच बाहर की तरफ छोड़ते हुए हम यहाँ पर ribbon को रखेंगे और उसके बार में सिलाई लगा देंगे तो इसी तरिके से हमें पूरी गुलाई में जो हमने ribbon cutting करी है तो इसको सिल लेते हैं यहां पर आप लोग देख सकते मैंने पूरी गुलाई में गिरीन कलर की जो हमारी रिबन है इसको सिल लिया है नीचे की तरब हमें गिरीन कलर की रिबन लगानी है अब हम यहां पर क्या करेंगे भायत कलर की जो हमारी रिबन है तो इसको fold करेंगे और यहां पर रखके सिलाई लगा देंगे इसी तरीके से दूसरी ribbon को भी हम यहां पर fold करके सिल लेते हैं जो हमारी head color की ribbon है इसको हमें कुछ तरह से उपर की तरफ बढ़ा के ही सिलाई लगानी है तो आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से ribbon को सिलती हूँ तो इसी तरीके से हमें इसको भी पूरी गुलाई में सिल लेना है तो भाट color की जो हमारी ribbon है तो इसको भी वहने सिल लिया है अब हमें आपर क्या करेंगे जो हमारी कीशरिया color की ribbon है तो इसको भी हम यहाँ पर फोल्ड करके सिल लेते हैं इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी रिवन को भी इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे जो हमारी रिवन है इसको बिल्कुल पास पास में ही रखे सिलाई लगानी है यह जो हमारी केसरिया कलर की रिवन है तो इसको भी हम यहाँ पर उपर बढ़ा के ही रखेंगे और इसके बाद में ही हमें सिलाई लगा लिए तो सेम इसी तरीके से हम इसको भी पूरी गुलाई में सिल लेते आए तो यहाँ पर हमारी केसरिया कलर की रिवन है तो इसको भी मैंने कुछ इतरह से सिल लिया है और यहाँ पर मैंने नैट को लिया है इसकी चोड़ाई मैंने तीन इंच रखी है और लंबाई हम यहाँ पर नाप लेते हैं तो लंबाई हमें आप रखेंगे तुरेपन इंच की तो है आपर हमें कटिंग कर देना है बची हुई नैट की और उसके बाद में हमें आपर इसमें पलेटे सिल लेनी हैं तो इस तरह से हमें आपर चौरी-चौरी पलेटों को सिल लेते हैं पिलेट का जो डारेक्सन है वो हमें भार की तरव रखना है तो पूरे नेट में मैंने कुछ तरह से पिलेटों को सिल लिया है अब हमें आपर गेर को लेंगे और इसके उपर हमें आपर कुछ तरह से इस जालर को रख लेते हैं गुलाई में और रखने के बाद सिलाई लगा देंगे तो यह आपर देखे मैंने सिलाई को भी लगा दिया है अब हमें आपर क्या करेंगे नीचे की तरफ इस तरह से इसमें छोटी छोटी पलेटे डालेंगे और उसके बाद में हमें सिलाई लगा देनी है बची हुई नेट की कटिंग कर देते हैं बिल्कुल एक बराबर हमें आपर कटिंग कर देंगे तो हमने कटिंग कर लिया है अब हमें आपर केसर या कलर की जो हमारी रेबन आए तो इसको लेंगे और यहाँ पर जहाँ पर हमने सिलाई लगाई है वह वहाँ पर रखेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर दाफ सिलाई लगा देंगे अगर आप यहाँ पर नेट नहीं लगाना चाहती है तो यहाँ पर आपको रिवन को सिल लिया है और यहाँ पर मैंने फिर से रिवन को लिया है तो इसको हमें यहाँ पर कमर की साठ से भी सिल लेना है तो पहले हमें यहाँ पर रिवन को इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है अब हमें आपर क्या करेंगे घेर को लेंगे तो इस तरह से हम पूरी गुलाई में रिवन को सिल लेते हैं कमर की साथ से आपर एक सीधी सिलाई लगा देंगे और इसको बरावर करके कटिंग कर लेते हैं तो इनकी लंबाई हमारी 12 इंच है अब हमें आपर दो रिवन को लेंगे और इसको बरावर करके सिलाई लगा देंगे और यहां पर मैंने सिलाई लगा दी है और यहां पर गिरीन कलर की जो हमारी रिवन है तो इसको हमें यहां पर रखेंगे और फिर सिलाई लगा दी है यांपर दोनों को कुछ तरह से बरावर करेंगे और यहां पर हमें सिलाई लगा देनी है धाया तीन इंच पर तो हमने सिलाई लगा दी है इसको सीधा रखेंगे और यहां पर पतली वाली रिवन को लेंगे तो इसको हमें नीचे की तरफ इस तरह से रख लेना सीधी साइट से और फिर सिलाई लगा देंगे इसमें हमें डबल सिलाई लगा देनी है तो हमने सिलाई लगा दी है यहाँ पर थोड़ी सी रिवन कटिंग कर देंगे फिर हम यहाँ पर फैबिली ग्लू लेंगे तो इसको हमें यहाँ पर लगा लेते हैं और यहां पर छोटे वाले नंग लगा लेते हैं कुछ तरह से इस तरह से हमें एक या दो रिबन को चोण के ही अमें आपर नंग को चिपका लेते हैं अच्छे से और उसके बाद में हमें इसको सूखने के लिए भी रख लेना है तो पूरे में मैंने कुछ तरह से नंग चिपका दिये हैं अब हम यहाँ पर काना जी लेंगे और इनको ड्रेस पहनाएंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर चोली को पहनाएंगे तो इसको यहाँ पर इस तरह से डालेंगे और यहाँ पर पीछे की तरफ हमें इसको अच्छे से बान देना है और यहाँ पर लहेंगा लेंगे तो इसको भी हमें यहाँ पर पीछे की तरफ ले जाकर आगे की तरफ अच्छे से बान देंगे तो देखा हमने कितने आसानी से विवन की मदद से भौती सुन्दर सी 15 अगस्त के लिए काना जी की ड्रीश बनाई है और इसको आप 26 जन्वरी पर भी पहना सकती हैं तो उमीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेलाकन को भी दबा दें जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आपनों को सबसे पहले मिल जाएगी